Hello students, today we are going to see exercise of lesson 2 class second. इसका रिमेनिंग पोर्शन जो है हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आप सभी बच्चों को पहले वो देखना चाहिए और फिर यहाँ से कंटिन्यू करना चाहिए। ओके, चलिए let's read. C H A N G E change the F O L L O W I N G following nouns into P L U R A Ls plurals W I T H with the H E L P help of the G I V E N given E X A M P L E S examples. एक बार और मेरे साथ रीड करेंगे। Change the following nouns into plurals with the help of the given examples. यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं। किसके एग्जाम्पल्स दिए हैं? नाउन के। ओके, अब ये जो नाउन है, सबसे पहले आपको ये भी पता होना चाहिए नाउन क्या होता है। Noun is the name of person, place और थिंग। यानी कि नाउन क्या होता है? किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को हम क्या कहते हैं? नाउन कहते हैं। जैसे यहाँ पर है बुक। बुक एक वस्तु का नाम है जिसे हम पढ़ते हैं। ऑरेंज फ्रूट का नाम है जिस जिसको हम खाते हैं। वैसे ही banana, apple, cow, dog, cat, किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का जो नाम होगा ना, वो हमारे लिए क्या हो जाएगा? नाउन हो जाएगा। अब नॉर्मल केस में हम नाउन में एस लगाकर और उसका बहुवचन यानी कि प्लूरल कर देते हैं। हम सब पढ़ चुके हैं सिंगुलर क्या होता है, एक वचन, और प्लूरल क्या होता है, बहुवचन। जब एक की संख्या में कुछ होगा, जैसे बुक अगर एक होगी तो हम बोलेंगे सिंगुलर, लेकिन एक से ज़्यादा जैसे दो, तीन, चार, पाँच और कितनी भी अगर हो जाएंगी तो हम बोलेंगे वो प्लूरल है। ठीक है, तो चलिए इसकी और अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। इसका बहुवचन यानी कि प्लूरल कैसे करते हैं वो भी सीखते हैं। तो चलिए यहाँ पर एक है तो हमने लगाया अ बुक। ओके, अब उसमें हम जब एस लगाएंगे तो ये हो जाता है बुक्स। तो यहाँ बुक के सामने हमने क्या लिख दिया? बुक्स। एंड ऑरेंज, देखिए ऑरेंज शब्द की शुरुआत किससे हो रही है? ओ से। तो ओ क्या है? वाउल है। ठीक है, तो वाउल्स के आगे हम लोग नॉर्मली क्या लगाते हैं? एन लगाते हैं। तो चलिए ऑरेंज के आगे, ऑरेंज में हम लोग एस लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? ऑरेंजेस। तो हमने यहाँ पर ऑरेंज के सामने क्या लिख दिया? ऑरेंजेस लिख दिया। अब आगे देखते हैं बनाना, अ बनाना, एक है इसलिए हमने बोला अ बनाना। ओके, बनाना में एस लगाइए तो क्या हो जाएगा? बनानाज। यहाँ पर लिखेंगे आप। एन एप्पल, तो चलिए एप्पल में एस लगाइए, प्लूरल हो जाएगा apples. Apple, apples. A cow, S लगाइए, काउज। यहाँ पर फिर हम आर्टिकल नहीं लगा पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर जैसे एन ऑरेंज है, लेकिन जब बहुवचन हो जाता ए और एन आर्टिकल आगे नहीं आएगा। वैसे ही अ डॉग, प्लूरल करेंगे डॉग्स सेम वे कैट तो कैट में एस लगा देंगे तो क्या हो जाएगा? कैट्स अब स्टूडेंट्स आपको कुछ याद रखना है। आपको याद रखना है कि अगर किसी नाउन के एंड में X double X Z double Z S double S S H C H और टी एच इनमें से कुछ भी आता हो तो हम बहुवचन करते समय क्या लगाएँगे? ई एस लगाएँगे। क्या लगाएँगे? ई एस एक बार और याद करते हैं। X double X Z double Z S double S S H C H और टी एच इनमें से कुछ भी आता हो, तब आप जब सिंगुलर से प्लूरल करेंगे ना तो आपको एस नहीं लगाना है, आपको क्या लगाना है? ई एस लगाना है। देखिए, जैसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं, यहाँ पर है बेंच तो बेंच में लास्ट में क्या है? सी एच तो जब आप इसका प्लूरल करेंगे तो आपको क्या लगाना पड़ेगा? ई एस तो चलिए बेंच का हमने प्लूरल करा तो क्या हो जाएगा? बेंचेस। देखिए क्या लगा दिया हमने यहाँ पर? ई एस लगा दिया। क्यों लगाया? क्योंकि इसके एंड में क्या है? सी एच है। देखिए यहाँ पर ये सी एच है, ठीक है? वैसे ही एक्स बॉक्स तो बॉक्स लास्ट में है तो हम इसका प्लूरल करते समय क्या लगाएँगे? ई एस तो देखिए हमने यहाँ पर ई एस लगा दिया तो क्या बना दिया? Boxes. Okay? The same way double S हो तो भी हमें ई एस लगाना है तो क्लास तो क्या हो जाएगा? क्लासेस, ठीक है? आप यहाँ लिखेंगे क्लासेस। फॉक्स तो फॉक्स का प्लूरल करेंगे, देखिए लास्ट में एक्स है तो एक्स में भी हम लगाएँगे ई एस तो फॉक्सेस हो जाएगा तो आप यहाँ पे फॉक्सेस लिखेंगे ई एस लगाकर। मैच, देखिए लास्ट में क्या है? सी एच है तो आप क्या करेंगे? ई एस लगाएँगे तो हो जाएगा मैचेस। और लास्ट में देखिए यहाँ पर डिश डिश में लास्ट में क्या है? एस एच है तो एस एच हो तो भी हमें ई एस लगाना है तो आपका प्लूरल हो जाएगा डिशेस। क्लियर है? तो आपको ये याद रखना है बच्चों, किसी भी नाउन के एंड में X double X Z double Z S S double S S H C H और टी एच इनमें से कोई सा भी शब्द आता हो तो हम इसका प्लूरल करते समय हम क्या लगाते हैं? ई एस लगाते हैं। ओके, तो ये आप याद रखेंगे और यहाँ पर कॉपी में भी, बुक में भी लिखना है और आपकी कॉपी में भी अच्छे तरीके से लिखना है। Let's learn five L E T S let's T A L K talk let's talk. तो देखिए यहाँ पर कुछ बच्चे आपको दिख रहे हैं, उनके पास में कोई ऑब्जेक्ट्स हैं, है ना। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है वस्तु। ओके, यहाँ पर इनके पास है पेन, इनके पास है वॉच, है ना। She is having an apple, she is having two books, he has bat. Okay, तो इस तरीके से सभी के पास कुछ ना कुछ ऑब्जेक्ट है। अब आपको यदि कहना हो कि मेरे पास मान लीजिए मोबाइल है, तो आप क्या बोलते हो? I have a mobile, I have a mobile. आप ऐसे बोलते हैं I have a mobile. जैसे आपके पास कार हो तो आप क्या बोलोगे? I have a car. मेरे पास घर है तो हम क्या बोलेंगे? I have a home. Okay, मेरे पास बहुत सारा पानी है तो I have a plenty of water. Okay, तो इस तरीके से यहाँ पर बच्चे कुछ अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि मेरे पास क्या है। तो यहाँ पर देखिए, hello I am Sonu, I have a pen. अब देखिए यहाँ पर दो शॉर्ट फॉर्म यूज़ किए गए हैं, एक तो I am और आई। ओके, ये I am जो होता है, आई और एम जो होता है, इसका शॉर्ट फॉर्म होता है इस तरीके से आप लिखते हैं शॉर्ट में। ओके, जैसे यहाँ पर सब जगह पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या है एक्चुअल में, I am का शॉर्ट फॉर्म है। ये क्लियर हुआ आप सभी बच्चों को। और I have जब आप लिखते हो, ओके, I have जब लिखते हो तो उसका शॉर्ट फॉर्म हम कैसे लिख सकते हैं, इस तरीके से, जैसे यहाँ पर सब जगह पर लिखा है, जैसे यहाँ लिखा है, इधर है, ठीक है। तो ये किसका शॉर्ट फॉर्म है, I have का। तो आपको क्लियर होना चाहिए I am का शॉर्ट फॉर्म हम इस तरीके से लिखते हैं और I have का short form we write like this. Okay, तो ये क्या है, ये क्लियर है। अब चलते हैं, hello I am Sonu, I am Sonu. इसको आप शॉर्ट में बोलेंगे तो I am ऐसा नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे I am Sonu. I have a pen, I have a pen का शॉर्ट फॉर्म हम कैसे बोलेंगे, I have a pen. मेरे पास एक पेन है। हेलो मैं सोनू हूँ, मेरे पास एक पेन है। अब ये क्या बोल रहे हैं, I am Raju, I have a watch, मेरे पास वॉच है। अब भी साथ साथ में बोलते जाएंगे। अब राधा है ये, तो राधा बोल रही है I am Radha, I have an apple, मेरे पास एक एप्पल है। अब माला है तो माला बोल रही है I am Mala, I have two books, मेरे पास दो बुक्स है। ओके, यहाँ पर अब है Deepak, I am Deepak, I have a bat, मैं दीपक हूँ और मेरे पास क्या है, बैट है। I am Manoj and I have an ice cream, मेरे पास आइसक्रीम है। ओके, अमन अब बोल रहा है I am अमन, मैं अमन हूँ, I have two erasers, मेरे पास दो इरेजर्स हैं, ठीक है, यहाँ पर दो इरेजर्स हैं। ओके, now Neetu बोल रही है I am Neetu, I have, I have a flower, मेरे पास फ्लावर है। ओके, now अब मोहन बोल रहा है I am Mohan, I have four pencils, मेरे पास फोर पेंसिल्स हैं।
Okay, now Neha क्या बोल रही है? I am Neha, I have three oranges, मेरे पास तीन ऑरेंजेस है। तो आप सभी बच्चों को भी अपने हाथ में ऑब्जेक्ट लेके अपना अपना इंट्रोडक्शन दे के और फिर इस पर से इस तरीके से सेंटेंस बनाना चाहिए। देखिए यहाँ पर है, अगर आप लड़के हैं, बॉय हैं, तो आप यहाँ लिखेंगे और आप लड़की हैं तो आप यहाँ पर लिखेंगे। देखिए मान लीजिए ये पिक्चर आपकी है, तो जैसे आप क्या बोलेंगे, I am, let's say I am Rudra. Okay, आप क्या बोलेंगे, I am Rudra and I have, क्या है रुद्र के पास, तो बॉल है, तो I have a ball. यहाँ पे लिखेंगे आप B A double L ball. Okay, so I am Rudra, I have a ball. The same way अगर आप लड़की हैं तो यहाँ पे देखिए ऑरेंज है। ओके, तो मान लीजिए ये आपकी पिक्चर है, तो आप क्या बोलेंगे, let's say I am Pinky. Okay, let's say I am Pinky, I have an orange. Okay, तो यहाँ पर ऑरेंज का स्पेलिंग लिख देंगे, I have an orange. Okay, तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, इसको भी फिल करेंगे अपनी बुक में एज वेल एज आपकी कॉपी में। Now let's learn six. L E T S let's, R E A D read. Let's read का मतलब होता है चलिए पढ़ते हैं। रीड मीन्स क्या होता है, पढ़ना। ओके, तो चलिए रीड करेंगे। First of all R E A D read the F O double L O W I N G following P A double S A G E passage C A R E F U double L Y carefully. I am a S T U D E N T student of C L A S S class 2. I go to school daily. My M O T H E R mother P U T S puts a pencil and an eraser in my school bag. She puts a P I E C E piece of C A K E cake and an A P P L E apple in my L U N C H lunch B O X box. I P L A Y play and E N J O Y enjoy G A M E S games with my F R I E N D S friends A F T E R after S C H O O L school T I M E time. Okay, अब इसका hindi ट्रांसलेशन कर लेते हैं, जल्दी से आपको क्लियर हो जाएगा। I am a student of class two, मैं क्लास टू का स्टूडेंट हूँ। I go to school daily, मैं हर रोज़ स्कूल जाता हूँ। डेली मीन्स हर रोज़। My mother puts, put means रखना, मेरे मम्मी रखते हैं, क्या रखते हैं, अ पेंसिल, यानी कि पेंसिल रखते हैं, इरेजर रखते हैं, कहाँ पर, इन माई स्कूल बैग, मेरे स्कूल बैग में मेरे मम्मी पेंसिल रखते हैं और इरेजर रखते हैं। She puts, वह रखती हैं, पुट मीन्स रखना, और क्या क्या रखती है? पीस ऑफ केक यानी कि केक का पीस टुकड़ा रखती हैं। An apple in my lunch box, apple भी रखती है मेरी लंच बॉक्स में। I play and enjoy games, मैं खेलता हूँ और एंजॉय करता हूँ गेम्स को विथ my friends, मेरे फ्रेंड्स के साथ आफ्टर स्कूल टाइम यानी कि स्कूल टाइम के बाद। आफ्टर मीन्स क्या होता है? बाद में। स्कूल टाइम के बाद में मैं मेरे फ्रेंड्स के साथ में गेम खेलता हूँ और एंजॉय करता हूँ। ओके, कुछ क्वेश्चंस हैं तो आपको ये क्या करना है, सॉल्व करना है। What does your mother put in the school bag? आपके मम्मी आपके स्कूल बैग में क्या रखते हैं? तो चलिए यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है तो यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा पूरा। My mother puts a pencil and an eraser in my school bag. ये पूरा आंसर आपको यहाँ पर लिखना है। Okay, the next one is what does your mother put in your lunch box? तो देखिए लंच बॉक्स में आपके मम्मी क्या रखते हैं? तो she puts a piece of cake and an apple in my lunch box. तो एक सेकेंड का आंसर आपको यहाँ से शुरू करके यहाँ तक लिखना है। क्लियर है? यहाँ पर लिखना है आपको, ये जो मैंने टिक लगाई है, she puts a piece of cake and an apple in lunch box. Next is what do you do after school time? आप स्कूल टाइम के बाद में क्या करते हैं? तो देखिए इसका आंसर यहाँ पर है I play, आप यहाँ से बोलेंगे I play and enjoy games with my friends after school time. क्या होगा answer? I play and enjoy games with my friends after school time, यानी कि स्कूल टाइम के बाद मैं मेरे फ्रेंड्स के साथ गेम खेलता हूँ और एंजॉय करता हूँ। ओके, तो ये तीनों के क्वेश्चंस के आंसर्स आपको प्रॉपरली आपकी बुक में भी लिखना है और आपके कॉपी में भी लिखना है। Now let's see number 7, L E T S let's, W R I T E write. Write means क्या होता है? राइट मीन्स लिखना। चलिए लिखते हैं। Let's means चलिए लिखते हैं। A N S W E R answer the Q U E S T I O N S questions with the help of the G I V E N given P I C T U R E S pictures. O N E one is D O N E done for you. One is done for you का मतलब होता है एक आपके लिए किया हुआ है, मतलब एक एग्जाम्पल आपको बताया हुआ है और आपको क्या करना है, answer the questions with the help of the given pictures. ये पिक्चर्स की हेल्प लेके आपको क्या करना है, इन क्वेश्चंस के आंसर लिखना है। ओके, तो चलिए let's see what does the boy have.
लड़के के पास क्या है? लड़के के पास क्या है? मैंगो है। तो देखिए द बॉय हैज़, अब देखिए यहाँ से डज निकल जाएगा ना, तो ये हैव का क्या करना पड़ेगा हमें? हैज़ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? हैज़। तो देखिए the boy has a mango, ऐसा हो गया। ओके, लड़के के पास क्या है? The boy has a mango. चलिए अब इधर देखते हैं, what does the girl have. Girl के पास क्या है? तो आप क्या लिखेंगे? द गर्ल, ठीक है, यहाँ पर आपने लिखा द गर्ल, उसके बाद में हैव का डज निकल जाएगा, तो हैव का क्या करेंगे आप? हैज़। तो द गर्ल हैज़, इनके पास क्या है? एप्पल है, तो गर्ल हैज़ एन एप्पल, यहाँ पर आप लिख देंगे an apple. Girl has an apple. Okay, now let's see next. उनके पास क्या है? थ्री पेंसिल्स है। ओके, तो what does the boy have, लड़के के पास क्या है? तो आप क्या बोलेंगे? आंसर कहाँ से लिखेंगे? द बॉय, और हैव का क्या करना पड़ेगा? हैज़ हो जाएगा, थर्ड पर्सन सिंगुलर है इसलिए। The boy has three pencils. Okay, next is what does the girl have, तो हम कैसे लिखेंगे? द गर्ल हैज़, क्या है इसके पास? टू पैरट्स है, तो हम बोलेंगे the girl has two parrots. Okay, now next one is what does the boy have. अब बॉय के पास क्या है? अम्ब्रेला है, तो हम कैसे लिखेंगे? The boy has an umbrella. The boy has an umbrella. Okay, the same way what does the girl have. Girl के पास क्या है? आइसक्रीम है, तो कैसे लिखेंगे? The girl has an ice cream. The girl has an ice cream. Got it? तो इस तरीके से आप आपके क्लासमेट के साथ भी कॉन्वर्सेशन करके और कुछ सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपके मम्मी पापा के साथ भी आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। Okay, now the last one is number eight, L E T S, let's do it. चलिए इसे करते हैं। डू मीन्स करना। Now C H double O S E choose the W O R D S words from the L E S S O N lesson and put them in the B L N K blank S P A C E S spaces. आपको क्या करना है, आपकी बुक में से जिसके साथ हम ए आर्टिकल लगा सकते हैं ऐसे शब्द यहाँ पर लिखना है, और जिन ऑब्जेक्ट के साथ या जिन नाउन के साथ एन आर्टिकल लगा सकते हैं वो सारे यहाँ पर आपको लिखना है। तो चलिए, आपको बहुत सारे ए और एन आर्टिकल ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं प्रीवियस लेक्चर में, आपको नॉलेज में है। तो चलिए ऐसे ऑब्जेक्ट्स आप ढूंढिए, जैसे आपकी बुक में है पेंसिल, तो पेंसिल के आगे हम क्या लगाते हैं?
अ पेंसिल, तो आपने यहाँ पर एक एक लिख दिया पेंसिल। अच्छा, इरेजर के साथ में क्या लगाते हैं हम? इरेजर में हम लगाते हैं एन, तो हमने यहाँ पर एन इरेजर। इरेजर क्यों? क्योंकि ई से शुरुआत होती है, ये वाउल है, वाउल के आगे हम लगाते हैं एन। वैसे ही एक ऑब्जेक्ट यहाँ पर हमने देखा था अम्ब्रेला। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला यहाँ लिख, लिखना चाहिए मुझे या फिर इस साइड में लिखना चाहिए? ऑफ कोर्स आपको कहाँ लिखना चाहिए? इस साइड में। क्यों? क्योंकि अम्ब्रेला की शुरुआत किससे होती है? यू से। You vowels हैं तो हम लगाएंगे उसके आगे एन। तो यहाँ पर आप लिखेंगे अम्ब्रेला की स्पेलिंग। आपको क्या करना है, आपके मम्मी पापा की हेल्प लेना है और ए आर्टिकल वाले जो शब्द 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 है, नाउन से आप यहाँ पर लिखेंगे और एन आर्टिकल वाले जो है जिसके साथ हम एन आर्टिकल लगा सकते हैं वो आप सारे यहाँ पर लिखेंगे। करेक्ट? आज के लिए बस इतना ही। I see you next lecture. Till then good bye and take care.